Jaya Ekadashi vrat katha. नमस्कार दोस्तों, Anubhav Gyan Ganga चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आइए सुने जया एकादशी व्रत कथा। कथा शुरू करें। सबसे पहले गणेश जी को प्रणाम। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। लक्ष्मी मैया की जय। दोस्तों, इस बार जया एकादशी 20 फरवरी 2024 को है। तो चलिए कथा सुने। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार इंद्र के दरबार में एक उत्सव हुआ। प्रत्येक संत देवी देवता उपस्थित थे। इस दौरान गीत नृत्य का कार्यक्रम हुआ। गंधर्व कन्याएं गंधर्व नृत्य बड़े उत्साह से कर रही थीं। इसी बीच नृत्य कर रही पुष्पवती की नज़र गंधर्व माल्यवान पर पड़ी। माल्यवान को देखकर वह मंत्रमुग्ध हो गई। पुष्पवती को उससे प्रेम हो गया। इससे वह सुध बुध खो बैठी और अपनी लय ताल से भटक गई। साथ ही माल्यवान ठीक से गा नहीं पा रहा था। यह देख बैठक में मौजूद सभी लोग नाराज हो गए। यह दृश्य देखकर स्वर्ग के राजा इंद्र भी क्रोधित हो गए और उन दोनों को स्वर्ग से निकाल दिया। साथ ही यह भी श्राप दिया कि दोनों प्रेत योनि को प्राप्त होंगे। श्राप के पश्चात से माल्यवान और पुष्पवती ने प्रेत रूप धारण कर लिया और उन्हें वहां कष्ट सहना पड़ा। प्रेत योनि अधिक कष्टकारी थी। एक बार माघ मास के शुक्ल पक्ष की जया एकादशी के दिन माल्यवान और पुष्पवती ने अन्न का सेवन नहीं किया। उन्होंने दिन में एक बार फलाहार किया। इस दौरान दोनों ने जगत के रचयिता भगवान विष्णु का स्मरण किया। उनकी भक्ति देखकर भगवान विष्णु ने पुष्पवती और माल्यवान को प्रेत योनि से मुक्त कर दिया। भगवान श्री हरि की कृपा से उन दोनों को सुंदर शरीर प्राप्त हुआ। वह पुनः स्वर्ग चले गए। जब वह वहां पहुँचे और इंद्र को प्रणाम किया तो वह आश्चर्यचकित रह गए। इसके बाद उन्होंने पिशाच योनि से मुक्ति का उपाय पूछा। इसके बाद माल्यवान ने कहा कि एकादशी व्रत के प्रभाव और भगवान विष्णु की कृपा से वह दोनों पिशाच योनि से मुक्त हो गए। इसी प्रकार जो भी व्यक्ति जया एकादशी का व्रत करता है उसे शीघ्र ही मोक्ष की प्राप्ति होती है। जया एकादशी करने वाले सभी भक्तों को भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त हो और उन्हें मनचाहा वरदान मिले।
और जो वो चाहते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हों। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। हाँ, बेल आइकन को भी प्रेस करें यहाँ से, ताकि आपको नए वीडियो की जानकारी मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much, धन्यवाद। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।